दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही कमाल का एसे ऑन सेइंग Please, कि हमें किसी को Please करके क्यों बोलना चाहिए। इस एसे को लिखा था A.G. Gardiner ने। तो ये कोई कानून नहीं है कि हम किसी को Please या thank you कहें। ये चीज़ सिर्फ आपकी जेंटलनेस को दिखाती है। आपके बात करने के तरीके से किसी का दिन बन भी सकता है और बिगड़ भी सकता है। ऐसे ही एक इंसिडेंट के बारे में इस एसे में बताया गया है। घटना तब की है, A.G. Gardiner हमको बताते हैं कि एक शहर के ऑफिस में एक लिफ्टमैन ने एक पैसेंजर को धक्के मार के लिफ्ट से बाहर निकाल दिया और ऐसा करने की कोई खास वजह भी नहीं थी। जिस इंसान को लिफ्ट से धक्के मार के बाहर निकाला गया था, उसने किया क्या था? वो लिफ्ट के अंदर आया, उसने डायरेक्ट आकर लिफ्टमैन से कहा कि ऊपर। लिफ्टमैन ने उससे कहा कि Please ऐड करो, टॉप Please, कि अगर तुम्हें ऊपर जाना है तो तरीके से बात करो। लेकिन जब उस पैसेंजर ने ऐसा करने से मना कर दिया तो इस पर इस लिफ्टमैन को उस पैसेंजर पर गुस्सा आ गया और इसने उसे धक्के मारकर लिफ्ट से बाहर निकाल दिया। अब सोचने वाली बात है कि कोई इतनी छोटी सी बात पर इतना गर्म कैसे हो सकता है। तो यहाँ पर राइटर कहते हैं कि ये डिस्कॉर्टेसी की बात है। डिस्कॉर्टेसी क्या होता है? गलत तरीके से वर्ड्स को यूज करना। अब हम सब जानते हैं कि डिस्कॉर्टेसी कोई क्राइम नहीं है, कोई किसी से कैसे भी तरीके से बात कर सकता है। कानून के पास इतना टाइम नहीं है कि हर किसी को Please बोलने पर, thank you बोलने पर मजबूर करे। ये तो अपनी चॉइस होती है कि हम किससे पोलाइटली बात कर रहे हैं, किससे रूडली बात कर रहे हैं। रूडली बात करने से हमारी फ्रस्ट्रेशन तो निकल जाती है, लेकिन वो फ्रस्ट्रेशन फ्लो करती है, एक इंसान से दूसरे इंसान में जाती है। मान लो आज अगर मेरा मूड ठीक नहीं है, मैंने अपनी फ्रस्ट्रेशन अपने एम्प्लॉय पर निकाल दी, एम्प्लॉय घर गया, अपनी बीवी पर फ्रस्ट्रेशन निकाल दी, बीवी ने बच्चों पर निकाल दी, इस तरीके से फ्रस्ट्रेशन फ्लो करती है। लेकिन यहाँ पर अगर बात की जाए तो ज़्यादातर लोगों को उस लिफ्टमैन से सिंपैथी होगी कि उस आदमी ने ढंग से बात क्यों नहीं की। अगर वो लिफ्टमैन है तो उससे तरीके से बात करनी चाहिए। क्या लिफ्टमैन कोई इंसान नहीं है, उससे भी Please करके बात की जा सकती है। लेकिन हमें यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए कि ये कोई लीगल ऑफेंस नहीं है जो उस पैसेंजर ने किया। वो Please बोले या ना बोले, ये उसकी चॉइस है, इसके लिए हम उसे अरेस्ट नहीं कर सकते। सोचने वाली बात है कि हर कोई अगर ऐसे बिहेव करने लग जाए, छोटी-छोटी बातों पर गुस्साने लगे और इतनी छोटी-छोटी बातों पर खून खराबा शुरू कर दें, तो पूरे शहर में मारकाटी शुरू हो जाएगी। यहाँ पर राइटर लेफ्टमैन को किसी भी तरीके से सपोर्ट नहीं करते कि उसने सही किया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम किसी से किसी भी तरीके से बात कर सकते हैं। एक होती है फिजिकल चोट, एक होती है मेंटल चोट। तो इसने, पैसेंजर ने उस लिफ्टमैन को मेंटल चोट दी, वो चोट जो उस लिफ्टमैन की सेल्फ रिस्पेक्ट पर लगी। और ये मेंटल चोट धीरे-धीरे फ्लो करती जाती है फ्रस्ट्रेशन के रूप में। मैंने आपको बताया, उस लिफ्टमैन ने चूज किया कि वो इस जहर को फैलाएगा नहीं, बल्कि वहीं का वहीं अपना फ्रस्ट्रेशन उसी आदमी पर उतार दिया। इससे उसका पूरा दिन भी खराब हो सकता था, लेकिन उसने सोचा कि वो अपना पूरा दिन खराब नहीं होने देगा, इसलिए उसने पैसेंजर को धक्के मार के बाहर निकाल दिया। यहाँ पर राइटर एक एग्जाम्पल देते हैं एक बस कंडक्टर का। एक बार राइटर कहीं बस से जा रहे थे तो अपने साथ में वो पैसे लेना भूल गए। टिकट खरीदने के उनके पास पैसे नहीं थे। ये बात उन्होंने बस कंडक्टर को बताई। उनको लग रहा था जैसे बस कंडक्टर उन्हें बस से उतार देगा, लेकिन बस कंडक्टर ने ठीक उल्टा किया। उसने टिकट काट कर राइटर को दी। जब राइटर ने पूछा कि पैसों का क्या होगा तो कंडक्टर ने कहा कि इस रास्ते आते जाते रहते हो तो कभी भी दे देना। राइटर ने नोट किया था कि वो कंडक्टर बहुत पोलाइट आदमी था, सबकी मदद करता था। इसके बाद राइटर ने जब ठीक से जेब चेक की तो उसको पैसे मिल गए। उसने बस कंडक्टर को दे दिए। पैसे दे दिए, हिसाब बराबर हो गया, लेकिन इससे जो इम्पैक्ट पड़ा उस बस कंडक्टर का राइटर के मन पर कि जब मेरे पास पैसे नहीं थे तब इस आदमी ने मेरी मदद की। क्या राइटर ज़िंदगी भर उस इम्पैक्ट को भूल पाएगा? नहीं। इसके कुछ दिनों बाद ऐसा भी हुआ कि उसी बस में मैं सफ़र कर रहा था, वही कंडक्टर उस बस में था। मैं बुक पढ़ रहा था, उसका पैर मेरे पैर पर आकर लगा, बहुत बुरी तरीके से लगा। तुरंत ही उस कंडक्टर ने उससे माफ़ी मांगी। उसने उसे सॉरी बोला और कहा कि कहीं ज़्यादा चोट तो नहीं लगी। राइटर कहते हैं कि सॉरी, Please और thank you बोलने से कोई छोटा नहीं हो जाता। राइटर यहाँ पर एक और एग्जाम्पल देते हैं विलियम वर्ड्सवर्थ का। विलियम वर्ड्सवर्थ इतने बड़े पोएट थे, उनकी एक पोएम है लीच गैदरर। उसके अंदर उन्होंने बताया है कि लीच गैदरर से भी, एक लीच गैदरर से भी उन्होंने ज़िंदगी का एक बहुत इंपॉर्टेंट सबक सीखा। तो वर्ड्सवर्थ जैसे बड़े पोएट जब एक लीच गैदरर से सीख सकते हैं तो हम लोग क्यों नहीं सीख सकते? फिर यहाँ पर बोलते हैं कि लिफ्टमैन को उसे धक्का नहीं देना चाहिए था। जब पैसेंजर ने उसे गलत तरीके से बात की तो उसे उसे बहुत पोलाइटली ऊपर छोड़ना चाहिए था और thank you बोलना चाहिए था, जिससे एक बेटर रिवेंज होता कि अगर आपके साथ कोई गंदा बिहेव करता है तो आप उससे अच्छा बिहेव कर रहे हैं, इससे बेहतर रिवेंज हो ही नहीं सकता। वो उसको गिल्टी फील करवाता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये ऐसे समझ में आया होगा दोस्तों, अच्छा भी लगा होगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।